डॉक्टर सुरूप सिंग मरवादी पुस्तक चिंता रोग कारंते उपादा तेरवांग है चिंता वांदियां दर्दा चिंता वांदियां दर्दा बारे का लसी शुरूची सपष्ट कर देना चौनियां के उना दियां दर्दा महज ख्याली नहीं हकिकी हुन दिया हन आम लोक आखदे हन के चिंता वानदियान दर्दां के वल ख्याली हुंदिया हन पर गल्द दृस्त ने, ओस विचारेनों सच मुछ दर्दां हुंदियान हन ती वे नगानों अन्भव करदा है दर्दां वल त्यान देंदा असर दर्दां भारे सब तों पहले यी ते जरूरी सम्झनवाली गली है कि त्यान देननाल माडी जी दर्द वीव देरी मालूम हुंदी है त्यान ना देननाल सदारंजी दर्द अन्बवी नी हुंदी जांग च लड़ देश पाईयानू कई सटना लग दिया फेर वियो पहले वांगी लड़े तुरी जन दिया जद उननादा कोई साथी उननादा त्यान लगी साथ वल्ले उन्दा है फेरो दर्द अन्बव करन लग जन दिया इखोर उदारन कारी गरानू कम कर दिया कई वर हाथ ते साथ लग जन दिया पर उकम करी जन दिया जान दिया सारा कम खतम कार लैंड पिछो जद उनननो अपने अंगुठे तो उड़े आ मास दिस पेंदा फेरो अंगुठे च दर्द अनबव करन लग जन दिया एस गलनू वो देरे सपश् मुरीज दा हाल दस्तियां मिस्टर टी स्तंबर सानों निसो संताली जद के पार तो पसाद हो रहे सान अधी राती साधी हस्ताल आया उदा सज्जा हाथ बंब नाल उड़ चुका सी मैं उन्हों क्या तो उन्हों दर्द ता बहुत हो रही हुनी है जी हां इस वले तो मैं काफी दर्द में सूस कर रहे हैं पर ये तो पहला जद के इस साथदा पता नहीं सी लगा मैं कोई दर्द जा दुख अन्बव नहीं सी कर दा जो तो मेरे एक साथी ने मैंनों दस्या के तेरा हाथ बंब नाल उड़ गया होया है तामें दर्द अन्बव करन लगते हैं उस उन्हें उत्तर दिता डॉक्टर शिंडलर लिख दिया है हर इक मनुख नू माडियां माडियां दर्दां हर वेले स्रीर दे किसे न किसे हिसे छुंदियां ही रन दिया लक, मुड़े, लत्तां, सेरा अद्वेच थोड़ी-थोड़ी दर्द हर इक नू रन दिया जेस गल्दी प्रिख्या करनी चाओ तैना चो किसे हिसे वल पूरी तना एक सार अद्दा कंटा त्यान जमाओ येस पेचो तुस्योस हिसे च दर्द अनुबव करन लग जाओगी दर्द वल त्यान देननल राई पर दर्द पहाड जिड़ा बन जन्द है तरंगी आदमी आम तोरते मड़ी जी दर्दनू बहुत ज्यादा अनुबव करद है इंज करना उधी एक आदत बन जन्दी है क्योंकि उहर वेले अपनी माड़ी जी दर्द वल त्यान देन दे ते उधी चिंता करदा रहें दे दर्द दी चिंता दर्दनू होर वीवदां दी है डॉक्टर के एक नौजवान ते अपने इलाके दा एक परसेद डॉक्टर है उनू कदी कदाई च्छाती दे खब्बे पासे मड़ी जी दर्द हो जन्दी है जदो दर्द दी चुबक पेंदी है ता उधी मंच इही विचार हों दे के किते दिल दी पीड न होए एक ख्याल हों दिया ही उनू कबराट शुरू हो जन्दी है देल तड़कन लग जन्द है लगतांच जान नहीं रहन दी जिमें जिमें ओ इस दर्द दी चिंता कर दा है तिमें तिमें दर्द वद्द जन्द है एस चिंता नल उनू कई बरी सारी रात नीद भी नहीं हों दी ते जो दोसी किसी टीजवलते आंदेन लग जाने है तो उनू अन्भव भी करन लग जाने है मिसाल देता और ते लग पेड़ दा एक मरीज लगातार तेन चार कंटे लग पेड़ नू अन्भव कीते बिना कुरसी ते बैठा कुछ लिखदा पड़दा रहन दे पर जदो अपना काम खतम कर लेन दे तो उस पिच्छों उनू लग अकड़ अन्भव हों दे जिनना समाओ दात्यान अपने कामबल लगा रहा उन्हें कोई तकलीफ महसूस नहीं केती पर जदो अधात्यान अपने कामबलू हटके लगवल लाया तो लगदा अकड़ा अन्भव करन लग पेड़ इक और उदार एक वरी अमरीका दा एक परफेसर जिदा नाम विलियम फ फिलिपस सी एक समुंदरी जहाज दे सफर कार रहा सी रस्तेट उन्हों सखत लग पेड शुरू होगी एस समेच जहाज दे मुसाफरा ने एक मीटिंग केती ति उस परफेसर नू पाशन देन ले सदा देता वोस वेले उन्हों एडी सखत लग दर्द हो रही सी उसे दा उदी सारी लखपीड दूर होगी ओ उन्हों सिद्धा खड़ा सी हिल जुल्वी सकता सी उन्हों लगा तरीक कंटा बिना कोई दुख दर्द अन्वव की ते पाशन देन दा रहा पर जिमी उदा पाशन खतम होया उन्हों वग्येवंग फे लखपीड चुरू होगी सड़े कंटा जहर वेले माड़ी माड़ी शांशां हुंदी रहन दिया पर इन्हों उसी कदे अन्वव नहीं कर दे इदा कारण ही है कि सारा दिन काम चरुजे रहन नाल सड़ते आने शांशां वल नहीं जान दा पर जद कदे असी किती इकांत जगाते जान देया जा राद असी इस शांशां पेहली वर सुन देया तक अबड़ आ जान म क्योंके अगले शांशांक कदे अजैई अवाज नहें सुनी नहीं सी जबें जबें सी शांशां वलत जन देया तिमए तिमीं वध़ देंदी है ऐसी तरह कड़ी दी टिक तिक दी ऑवाज आम तौरते संनों पर जद सी इस टिक टिक वल त्यान दिनने आखास का राती शौन वेले तेदी वाज साड़े करनाच ओंदी रंदी है येस तो सिद्ध हुंद है कि जिस चीज वल असी त्यान दिन देया उन्हों अन्भव करन लग जाने है उदारन एक पेंडू जद पहली वार शेहर होंद है मोटरां बसां ते टांगयां दे रोले ते लोकां दी पेड़नू वेक्यों कबरा आजान दे एस रोले गोले दे कारण रात उन्हों नीद भी नी होंदी पर कुछ समय पिछों वो गाख जान दे इस पासे वल त्यानी नी देन दे फिर जे में ठठे आरां दे कब उत्तर खड़ाके तो नी उड़ दाए ते में रात नूँ पामे ओदे कोड़ों दे रेल गड़ी क्यों ना लंग जाए कूक सुत्ता रहत तीमी अउबल दे पाने जहात पा देन दे या ते उनानू कुछ नी होंदा पर जे मर्द दी चीची बढ़ दे घरम पाने ज़े तो हाई हाई कर दा चीची नूच अट बार काड़लें ते उस वहल वेखन लग जान दे के ते लूज ता नहीं गई इदा कारण तीमी ने हर रोज दे अब्यास नाल गरम पाने जहात पापा के दर्दनू अन्वाब ना करना सिक लेया ओंदे ज दार फिकर चिंता थी, हार वेले उस वालते आंदेंदे रहना, उन्हों वदा आदेंदे। इस सारियें चीजांदा डर फिकर ते चिंता पैदा करती हैं, ते एसलिए जोडान दियां दर्दां दा एक कारण बन जांदी हैं। उन्हों डर पैजांदा है कि किते उंगल दी हड़ी टुट नंगल होई। एस डर्दे नालू मड़ी जी दर्दनू बहुत ज्यादा अनबब करते हैं। पर जदो वेख लेंदा है कि उंगल दी हड़ी ठीक ठाक है, तो उदी दर्द अपने आप ही कट जांदी हैं। तो फिर अपने कम करन लग जांदे। लोग दंदां दे डॉक्टर कोड़ों डर दे हैं। दंद पीड़ दे मरीज दा आम तोरते ख्याल हुनदा है कि जद दंदां दा डॉक्टर दंद कटेगा तो बड़ी पीड होएगी। इसलिए जदो दंद सास दी, दुकान अंदर पैरी तर दा तो उदी दंद पीड हूर भी बज्जन दिए। कार्ण डर ते ओदे उपरंत पैदा हुईयां पैडियां तरंगां। एदी उल्ट लोग आम डॉक्टर कोड़ जान पुसांद कर दिए। आम लोग कान दा ए ख्याल है, ते ख्याल है वी दुरुस्त के जदो एस डॉक्टर पास जान गे तो डॉक्ट जान तको दिदी दर्द अपने आपी दूरो जान दिए। इदा कारण डॉक्टर ते विश्वास ते शर्दा चंगियां तरंगां। दर्दां दा मनो विज्ञान के लाज। चिंता वांदियां दर्दां दे दो कारण हुँदे है। दर्दां वलतियां देंदे रहना, ते दू टूने रहें करण दे सी। किते किते तरीका हाले भी पर चला। कई लोकां दी पीड किसे पीर फकीर दी कबर उते जाके दीवा जगाउन जाको चड़ावा चड़ान नल हाट जान दिये। और भी कई जये टांगां जिना नल लोक दर्दां दूर करण दी है। जिस टांग ते किसे नू विश्वास होन दे उसे टांग नाले उधी पीड नू अराम आजान दे। विश्वास दा मरीज दे मानुक ते ए परबापें दे कि उन अपनी बिमारी दा डर ते चिंता नहीं रहेंदी। इन्चो अपनी बिमारी वल काटते आन देंदा ते उध अंदरों पैडियां तरंगा नहीं निकल दियां। इसलिए उदा धर्द अपने आप दूर हो जन्द है। याद रखो विश्वास ते शर्दा हमेशा चंगियां तरंगा पैदा कर दे हैं। टेस्ट ते एक्सरे करने पे चुपता लगा के इस मरीदे सारे जोड अंदरों ठीक ठाक है। याद दर्दा दा कारण चिंता से। उन्हों एक अल समझा आती गई। कुछ समय पे चुपता दूर हो गई। तो याद दर्दा भी अपने आपी ठीक हो गई है। ते ओ सत वजे स सहाइता दे कम करन लग पे आ. चिंता वान नू अपनियां दर्दान दा बौता फिकर नहीं करना चाहिए है। पूरा लाब नहीं होईगा साधियां दसियां गलानों समझ के ते उना ते अमल करके चिंता वान थोड़ी समझ पैडियां तरंगा मतलब डार फिकर चिंता छड़ के चंगियां तरंगा मतलब खुशी प्रोसा शर्दा पैदा करनियां सिख जाएगा ते इस तरह अपने दुखदाई जीवन नों अनंदमाई जीवन विच सोखे ही बदल लाएगा कांड तेरां दियां याद रखन वालियां गलां पहले चिंता वान दियां दर्दां दा कारण उधी चिंता है दूसरा दर्दां वाल त्यां देननाल राईजनी दर्द पहाड बन जान दियां तीसरा, जे दर्द वालतियान काट दिता जाये तो काट अन्भव हंदिये। चोप डर, फिकर ते चेंता, मतलब पैडियां तरंगां दर्दनू बदा देंदियें, खोशी, विश्वास, शर्दाद, चंगियां तरंगां कटा देंदियें। दे मागी बिमारियां ते पार दे परसिद डॉक्टर ते All India Institute of Medical Sciences दिलीट प्रफेसर अमरेटस डॉक्टर बल्देव सेंग ने, अठ जुलाई 1989 सी नू इंडियन मेडिकल एसोसियेशन अमरेटसर नू सम्भोतित करदें अंदसिया सी कि हर दर्द दे दो हिस्से हुंदे हैं। इक दर्द आप ते दूजा चिंता ते परेशानी। जे चिंता ते परेशानी नू दूर किता जाए था दर्द नू अपने आप फर्क पहचांदे। किसे दर्द दे इलाज समेट चिंता ते परेशानी दा इलाज वी नालू नाल करना ज़रूरी है। दानुबाद